हेलो एवरीवन, आप देख रहे हैं studyandothersactivities channel. आज हम बच्चों को बताएंगे पर्यावरण प्रदूषण पर निबंध। जो देखिए हमेशा ये क्वेश्चन आता है, सिक्स से लेकर ट्वेल्थ तक ये क्वेश्चन आ जाता है। तो आप इस तरीके से लिख सकते हैं, सिक्स वाले भी लिख सकते हैं, seventh, eighth, ninth, tenth, eleventh, twelfth कोई भी लिख सकता है। आपको देखिए समझना है, रटना नहीं है। तो चलिए हम ये वीडियो स्टार्ट करते हैं। पर्यावरण प्रदूषण सभी को पता है। प्रस्तावना सबसे पहले लिखेंगे हम। पर्यावरण का अर्थ है हमारे चारों ओर का वातावरण। ठीक है, पर्यावरण का अर्थ क्या है? हमारे चारों ओर यानी कि हमारे आसपास, ठीक है, जो भी वातावरण है उसी को कहा, क्या कहा जाता है? पर्यावरण कहा जाता है, जिसमें हम सब निवास करते हैं, जिसमें हम लोग सब रहते हैं, निवास करते हैं यानी कि रहते हैं। और यह हवा, पानी, भूमि आदि जैसी कई चीज़ों से बना है। देखिए वातावरण यानी पर्यावरण किससे मिलकर बना है? हवा, पानी, सभी को पता है हमारे आसपास हवा पानी दोनों हैं, भूमि है यानी कि धरती है। इन सब चीज़ों से मिलकर क्या बना है? हमारा पर्यावरण बना है। लेकिन जब इस पर्यावरण में कुछ ऐसे हानिकारक तत्व मिल जाते हैं, अब क्या होता है, इस पर्यावरण में कुछ हानिकारक तत्व मिल जाते हैं जो हमारे पर्यावरण को प्रदूषित कर देते हैं, जो हमारे पर्यावरण को प्रदूषित करते हैं। जैसे कि कंपनीज हो गई, उनमें से क्या है, जहरीली गैसें निकलती हैं, धुआं निकलता है, तो ये हमारे पर्यावरण को क्या है, प्रदूषित करता है। ठीक है, जिसकी वजह से जल, वायु, मिट्टी आदि सभी प्राकृतिक तत्व दूषित होने लगते हैं। अब देखिए कंपनियों से क्या होने लग जाता है, जल भी दूषित होता है, वायु, मिट्टी सब दूषित होती है और उनका प्राकृतिक स्वरूप बदल जाता है। देखिए उनका क्या है, प्राकृतिक जो नेचुरल चीज़ होती है उनका स्वरूप बदल जाता है। जैसे कि वायु में मिल गया धुआं तो उसका क्या है, धुएं का प्राकृतिक स्वरूप बदल जाएगा, वो हम सांस लेंगे तो हमारे अंदर जाएगा, तो जिससे क्या है हमें बहुत ज़्यादा बीमारियां हो सकती है, कोई भी बीमारी हो सकती है, हमारी मिट्टी प्रदूषित हो जाएगी, जल भी बदल जाएगा। ठीक है, इस स्थिति को पर्यावरण प्रदूषण कहा जाता है। यही चीज़ क्या कहलाती है आपकी, पर्यावरण प्रदूषण कहलाती है। तो इतना समझ में आया आपको, प्रस्तावना तो ये हो गई। अब आगे देखिए पर्यावरण प्रदूषण के प्रकार क्या-क्या हैं। ठीक है, पर्यावरण प्रदूषण कई तरह का होता है, सभी को पता है पर्यावरण प्रदूषण क्या है, कई तरीके का होता है। लेकिन मुख्य रूप से वायु, जल, मृदा और ध्वनि प्रदूषण, यह चारों ही पर्यावरण को सबसे ज़्यादा प्रभावित करते हैं। मुख्य क्या क्या हैं? वायु है, जल है, मृदा यानी कि मिट्टी, ध्वनि यानी कि आवाज़, ये ही ज़्यादा मुख्य कारण हैं पर्यावरण प्रदूषण के। ओके, अब देखिए वायु प्रदूषण में क्या होता है। वा-, वातावरण में जहरीली गैसों के विलाप से वायु प्रदूषण की उत्पत्ति होती है। पर्यावरण में क्या है, जहरीली गैसें, जो मैंने भी बताया, जहरीली गैसें कहाँ से निकलती है, कंपनियों से निकलती है। बहुत से लोग प्लास्टिक पन्नी जला देते हैं, उससे भी जहरीली गैसें निकलती है, तो उससे हमारी क्या है, वायु प्रदूषित हो जाती है। इसका मुख्य कारण है उद्योग यानी कि कंपनियाँ, ठीक है, वाहन यानी कि जो मोटरसाइकिल गाड़ियाँ चलती हैं, ट्रक चलते हैं, कारें चलते हैं, उनसे भी जहरीली गैसें निकलती हैं धुएँ के रूप में, ठीक है। वायु से निकलने वाला धुआँ है जिसके कारण बहुत सारी बीमारियाँ उत्पन्न होती है। अब इन सब धुएँ से, इन सब जहरीली गैसों से क्या है, बहुत ज़्यादा बीमारियाँ जन्म लेती हैं। जैसे सांस लेने में दिक्कत, धुएँ से क्या है, ज़्यादातर यही होता है ना, लोगों को सांस लेने में दिक्कत हो जाती है, ठीक है, आदि। अब देखिए जल प्रदूषण क्या है, यानी पानी का प्रदूषण क्या है। बढ़ती जनसंख्या और लगातार कारखानों और फैक्ट्री फैक्ट्रियों से बहने वाला गंदा जल एवं रासायनिक पदार्थ जल प्रदूषण का मुख्य कारण है। जल प्रदूषण का मुख्य कारण क्या है, पहली तो जनसंख्या है। जनसंख्या क्या है, दिन पर दिन बढ़ती जा रही है, ठीक है, लगातार कारखाने बढ़ते जा रहे हैं, फैक्ट्रीज बढ़ती जा रही है, तो जनसंख्या भी बढ़ रही है, ठीक है। उन कंपनियों से, कारखानों से गंदा जल निकलता है जो हमारे क्या है, पानी को, जल को प्रदूषित करता है। रासायनिक पदार्थ डाल देते हैं पानी में, क्या है, रासायनिक चीज़ें डाल देते हैं जो हमारे जल को क्या है, पूरी तरीके से प्रदूषित कर देती है। अब देखिए मृदा प्रदूषण क्या है। खेती में खतरनाक रसायनों का लगातार उपयोग करना, मृदा यानी कि मिट्टी में। देखिए जब हम कोई अनाज बोते हैं तो उसमें क्या रासायनिक पदार्थ डाल देते हैं, एक तो कीड़ों से बचाने के लिए। कुछ ऐसे लोग ऐसी चीज़ें यूज़ करते हैं, केमिकल्स यूज़ करते हैं कि सब्जियां देखा होगा आपने, जो छः महीने में तैयार होनी होती है वो तीन महीने में तैयार हो जाती है, तो उससे क्या है, हमारी मिट्टी प्रदूषित हो जाती है, यानी मृदा प्रदूषण होता है। प्लास्टिक और अजैविक कचरे से मृदा प्रदूषण की समस्या पैदा होती है। देखिए प्लास्टिक की चीज़ों में भी तो उससे क्या है, हमारी मिट्टी ज़्यादा से ज़्यादा प्रदूषित होती है, ठीक है, जिसके वजह से मिट्टी अनुपजाऊ हो जाती है। इससे क्या है, जो धरती होती है, भूमि होती है, वो पूरी तरीके से बंजर हो जाती है। तो ये हो गया आपका मृदा प्रदूषण। देखिए छोटे छोटे पॉइंट से आपको रटना नहीं है, सिर्फ समझ जाना है, ठीक है। अब देखिए ध्वनि प्रदूषण क्या है, यानी कि नॉइस, आवाज़ जिसे कहते हैं। ध्वनि में क्या होता है, आवाज़ होता है, ठीक है। इस प्रदूषण का मुख्य कारण है कारखानों में चलने वाली मशीनें। देखिए ध्वनि प्रदूषण के कारण क्या है, कारखानों में देखा होगा आपने बहुत जोर आवाज़ आती है मशीनों की, ठीक है। यातायात यानी कि जो ट्रेन चल रही है, गाड़ियाँ चल रही है, मोटरसाइकिल चल रही है, उसमें क्या है बहुत भयंकर जो साउंड लगा लेते हैं, ठीक है, तो उसको कैसे तेज़ तेज़ बजाते हुए लोग जाते हैं, तो उससे ध्वनि प्रदूषण होता है। मोटर गाड़ियों से होता है, लाउड स्पीकर से होता है, ध्वनि पटाखे के पटाखे फोड़ने से होता है ध्वनि प्रदूषण। तो ये है इसके मुख्य कारण ध्वनि प्रदूषण के, ठीक है। अब आगे है आपका पर्यावरण प्रदूषण का कारण क्या है, ठीक है। पर्यावरण प्रदूषण का कारण हो गया आपका पर्या प्रदूषण के कई अलग अलग कारण हैं, जिसमें से मुख्य कारण है औद्योगिक गतिविधियों का तेज होना। सबसे पहला मुख्य कारण क्या है? औद्योगिक गतिविधियाँ, यानी कि कंपनियाँ, कारखाने खुलने, वो है, ठीक है। तेज होना, वाहन का ज़्यादा इस्तेमाल करना, ज़्यादा से ज़्यादा लोग क्या है वाहन इस्तेमाल करते हैं, क्योंकि कोई पैदल चलने को तो तैयार ही नहीं है। बाज़ार भी जाना है तो उन्हें क्या है गाड़ी से जाना है, बाइक से जाना है, पैदल कोई नहीं जाएगा, ठीक है। तीव्र औद्योगिकीकरण और शहरीकरण, यानी कि लोग गाँव से निकल के क्या शहर की ओर जा रहे हैं तो वहाँ ज़्यादा से ज़्यादा कारखाने खुल रहे हैं, तो इससे वजह से बहुत ज़्यादा पर्यावरण प्रदूषण हो रहा है। वृक्षों का अंधाधुंध कटाव करना, ज़्यादा से ज़्यादा लोग क्या है पेड़ काट रहे हो, उससे पर्यावरण प्रदूषण हो रहा है। घनी आबादी वाले क्षेत्रों में हरियाली ना होना आदि, जैसे कि बड़े बड़े शहरों में देखा होगा आपने हरियाली नहीं होंगी, वहाँ पे कंपनियाँ ज़्यादा होती हैं, तो उससे क्या होता है प्रदूषण ज़्यादा से ज़्यादा फैलता है। प्रदूषण का सबसे बड़ा कारण है जनसंख्या में तेज़ी से बढ़ना। सबसे बड़ा कारण क्या है? जनसंख्या बहुत ज़्यादा तेज़ी से बढ़ रही है। इन सभी कारणों की वजह से पिछले कई सालों में प्रदूषण का स्तर काफ़ी बढ़ गया है। देखिए कई सा, इन कुछ सालों में क्या है जनसंख्या बहुत तेज़ी से जन्म ले रही है, ठीक है, तो इससे क्या है प्रदूषण बहुत तेज़ी से बढ़ रहा है। अब देखिए प्रदूषण को रोकने के उपाय क्या कर सकते हैं आप। प्रदूषण को रोकने के लिए हमें हमें चाहिए कि हम अधिक से अधिक पेड़ लगाएं। देखिए प्रदूषण को रोका जा सकता है पेड़ों से ही, एक पेड़ पेड़ पौधे ही हैं जो प्रदूषण को रोक सकते हैं, तो हमें अंधाधुंध पेड़ पौधे लगाने चाहिए। अपने क्या है आसपास के साफ सफाई करनी चाहिए, उस पर आपको ध्यान देना चाहिए। हरित क्रांति ऊर्जा के उपयोग को बढ़ावा देना चाहिए, यानी हरी क्रांति को क्या आपको बढ़ावा देना चाहिए, चाहे रासायनिक उर्वरकों को के उपाय को कम करके जैविक खेती को बढ़ावा देना चाहिए। आपको क्या रासायनिक चीज़ें जो होती हैं उनको क्या कम से कम यूज़ करना चाहिए। खेती में जितने हो सके वो अपने आप बढ़े, यानी कि उसमें आपको केमिकल नहीं डालना है। अब देखिए निजी वाहनों के बजाय ज़्यादा से ज़्यादा सार्वजनिक परिवहनों का उपयोग करना चाहिए, यानी कि आपको ज़्यादा से ज़्यादा वाहनों का यूज़ नहीं करना है, आपको क्या है पैदल जाना है, ठीक है, ज़्यादा से ज़्यादा आप वाहन नहीं यूज़ कर सकते, तो उससे क्या है थोड़ा प्रदूषण कम होगा। इसके अलावा हमें सिंगल यूज़ प्लास्टिक एवं अन्य प्लास्टिक के उपयोगों को रोकना चाहिए, यानी कि हमें प्लास्टिक की चीज़ें यूज़ नहीं करनी चाहिए, जैसे पन्नी हो गई, पन्नी का यूज़ नहीं करना चाहिए, डब्बे हो गए, ठीक है, तो ये सब चीज़ें क्या है प्रदूषण को फैलाती हैं ज़्यादा से ज़्यादा। अब देखिए उपसंहार में क्या लिखेंगे आप। प्रदूषण वर्तमान समय की सबसे बड़ी समस्या में से एक है। प्रदूषण क्या है सबसे बड़ी समस्या है हमारी, ठीक है। यह कहना गलत नहीं होगा कि हम इंसानों की वजह से ही पर्यावरण प्रदूषण लगातार बढ़ता जा रहा है। हम ही लोग इसका कारण है जिसके वजह से क्या है पर्यावरण बहुत तेज़ी से प्रदूषित हो रहा है। इसलिए हम सबको प्रदूषण को कम से कम करने के लिए आवश्यक कदम उठाने उठाने चाहिए। हमें क्या है हम ही लोग उठा सकते हैं, ठीक है, हम अपने पर्यावरण को बचाने के लिए हम ही को कुछ करना पड़ेगा।
हमें लोगों में क्या जागरूकता फैलानी चाहिए, लोगों को बढ़ावा देना चाहिए कि हमें क्या ज़्यादा से ज़्यादा पेड़ पौधे लगाने चाहिए, वाहनों का कम यूज़ करना चाहिए, जिससे पर्यावरण प्रदूषण क्या काफ़ी हद तक कम होगा। हमें अपने आसपास साफ़ सफाई रखनी चाहिए, जिससे क्या है हमारे इर्द गिर्द साफ़ सफाई रहेगी तो उससे क्या है स्वच्छता फैलेगी, उससे क्या है प्रदूषण कम थोड़ा होगा। इसलिए सिर्फ एक व्यक्ति के जागरूक होने से कुछ नहीं होगा, हमें हर एक व्यक्ति को जागरूक करना पड़ेगा, जिससे हमारा पर्यावरण प्रदूषण रोका जा सकता है। तो फ्रेंड्स, ये था आपका पर्यावरण प्रदूषण पर निबंध। I hope आपको समझ में आया होगा, हेल्पफुल रही होगी ये वीडियो। तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन जरूर दबाएं ऐसे आने वाले वीडियोज़ के लिए। Thank you. अब हम नेक्स्ट वीडियो में मिलेंगे।